हेलो फ्रेंट्स आई हम इस क्वेशन को सॉल्व करते हैं वेन नंबर इस डिवाइड़ बाइ 56, तो रिमेंडर बचता है, 29 बचता है तो पूछ रहा है आगे कि रिमेंडर क्या होगा अगर इस नंबर x को हम 8 से डिवाइड करें यह हम इसे क्वेशन पूछ रहा है, तो इस तरीके के क्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले यह देख लेते हैं जो पहले नंबर डिवाइड हो रहा था, लग जिस नंबर से पहले x को डिवाइड किया जा रहा था और अब जिस नंबर से x को डिवाइड किया जा रहा है क्या उनके बीच में कोई रिलेशन है, तो यहां हम इसली देख पाएंगे कि 56 और 8, 8 जो है फैक्टर है 56 का क्यों, कि 56 को अगर हम 8 से डिवाइड करते हैं, तो completely डिवाइड होता है, 7 टाइम जाता है, 7 एट जा 56, it means कि 56 जो पहले डिवाइड कर रहा था x को, जो है 8 उसका factor है, तो आगे इस question में कैसे proceed करते हैं, जो remainder हम बचा हुआ है, अगर उस remainder को हम 8 से डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो इस case में जो remainder बचेगा, वही 8 से डिवाइड होने पे x की value remainder देगी, तो इस case में remainder क्या बचेगा, 5 बचेगा,